यहां से पहले बिंदू को मरीची रिशी के नाम से जानते हैं। उसके बाद में जो बिंदू है वो कहलाते हैं रिशी वसिष्ठा। रिशी वसिष्ठा की बाई ओर आपको एक छोटा बिंदू नजर आएगा। ये बिंदू ही है अरुन्दती। रिशी वसिष्ठा के बाद आते हैं रिशी अंगी रसा, फिर आते हैं रिशी अत्री, फिर दाई और की तरफ मुड़ते हुए जो बिंदू आता है वो है रिशी पुलस्ट्या. उसके बाद आते हैं रिशी पुलहा और फिर रिशी क्रतू रिशी पुलहा और क्रतू के अंतर को पांच गुणा मिलाकर नीचे की तरफ आएंगे तो वहां बसे हैं दुरूव नक्षत्र सदा उत्तर में रहने की वज़े से उसे दुरूव नक्षत्र कहा जाता है इंगलिश में हम इसे नौर्थ स्टार के नाम से जानते हैं बाल्या वस्था के दुरूव नक्षत्र अगर उतर में बसे है तो वृद्धा वस्था के अगस्य नक्षत्र दक्षन में बसे है अगस्थय और दुरूव नक्षत्र हमेशा उसी स्थान पर ही पाये जाते है इन दोनों के बीच में मौजूद आकाश गंगा सतत गूमती रहती है इस कारण से हमारी धर्ती अक्ष के ऊपर गूमकर गूमती रहती है ये सच है कि सारा जगत भगवान के इर्द गिर्द गूमता रहता है लेकिन वो हमें कभी नजर नहीं आ सकता भूमी के अनेक कालू में से उसे चार काल में छाटते है उपर नजर आ रहा पीट के बल सोया हुआ प्रश्न चिन्ह के आकार में बना हुआ सब्त रिशी मंडल हमें वसंत रुतू में ठीक ऐसे ही नजर आता है आगे बढ़ते हुए शिशिर रुतू यानी ठन के मौसम में हमें सब्त रिशी मंडल ऐसे नजर आता है फिर शरद रुतू में जब सारे पत्ते जड़ने लगते है तब सब्त रिशी मंडल हमें ऐसे पीट के बल सोया हुआ प्रश्ण चिन्ह के आकार में नजर आता है और फिर ग्रीश्मरुतू यानी गर्मी के मौसम में हमें सब्त रिशी मंडल ऐसे शिर्शासन कर रहे प्रश्ण चिन्ह के आकरिती में नजर आता है चाहे जो भी हो जब हम ये सारी प्रश्ण चिन्हों को एक साथ में देखते हैं हमारे सामने एक विशेश आकरिती हमें बनता हुआ नजर आता है वही कहलाता है हमारा स्वस्तिक स्वस्त का मतलब है आरोग्यवान स्वस्तिक का महत्व मेरे पिता मुझे हमेशा से बताते आये है लेकिन हर क्षेण प्रयोग में ला रहे इस स्वस्तिक का जनम कहा से हुआ ये आज मेरे पिता द्वारा जाना जो आप सभी में मैंने बाटना चाहा दुरूव नक्षत्र को देखते हुए हमें ये मालूम होता है कि हम पूरी जिन्दगी जिस दिशा की ओर भैते जा रहे है वही है उत्तर दिशा इसी लिए शायद हमारी भूमी पर भी दक्षिन में अधिक जल है और उत्तर की ओर अधिक जमीन है इस विशय को इतनी सुन्दरता से वीडियो के रूप में बढ़ाए है